लाइन इन का यूज़, ऑक्स वन का, ऑक्स टू का यूज़ कैसे करना चाहिए, उसमें हमको क्या सेटिंग रखना चाहिए, कितने लंबे हॉर्न इस पर हमको डालना चाहिए और कितने हॉर्न पे हमारी आवाज़ अच्छी आएगी और कितना ये एम्पलीफायर कितने लोड पे कितना डिस्टॉर्शन करता है, इसके बारे में सही लोड इस पर कितना देना चाहिए, ये सारी वीडियो में आपको डिस्कस किया जाएगा। तो देखिए वीडियो को पूरा ध्यान से, कहीं भी स्किप नहीं करना है। दोस्तों यह है ahuja का एम्पलीफायर 250 वाट का। तो आप लोग अभी जानते हैं इसको और सभी लोग देखा होगा कि अरे ये तो हम जानते हैं इसके बारे में, लेकिन मैं जो चीज़ आपको बताने वाला हूँ वो आपको कहीं भी यूट्यूब पे नहीं मिलेगी। इसको कैसे सही बजाना है, क्योंकि इसकी आवाज़ जो है वो गोली की तरह जाएगी, बहुत लंबी जाएगी और शानदार क्वालिटी के साथ जाएगी। इस चीज़ को आप ध्यान रखना, आपको कोई बताएगा नहीं ये, क्योंकि आपको बताएंगे दस हॉर्न लग जाएंगे, बीस हॉर्न लग जाएंगे, इस एम्पलीफायर पर ऐसा चला सकते हैं वैसा चला सकते हैं, लेकिन सही ऑपरेटिंग इसकी क्या है वो आप समझ लीजिए। उल्टा सीधा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, वो आप करके देखना तो आपको क्वालिटी मिलेगी। आप हमारी वीडियो के अनुसार यदि आप करके देखेंगे तो आपको क्वालिटी मिलेगी, डिस्टॉर्शन नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि ये जो एम्पलीफायर है, यदि आप, मैं जल्दी जल्दी से आपको बता देता हूँ, यदि आप ऑक्स का यूज़ कर रहे हैं, ऑक्स का यूज़ कर रहे हैं तो ऑक्स को आपको 80% तक इसको खोल देना है और तब 80% जब यहाँ खोलेंगे तो आपको फोर फाइव तक आवाज़ आपको पर्याप्त मिल जाएगी, इससे आगे आपको मास्टर खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसके बाद में ऑक्स का यूज कर रहे हैं तो बेस और ट्रेबल हमारा काम करेगा, तो बेस यहाँ पे बंद कर देंगे और ट्रेबल हम यहाँ तक फ्लैट रख देंगे। तो ये हमारा ट्रेबल हो गया और ये हमारा बेस हो गया। इसके बाद जब इसमें हम ड्राइवर यूज कर रहे हैं तो ऊपर इस स्विच को जरूर करना, नहीं तो आपका ड्राइवर से फटी हुई आवाज़ आएगी और या आपका ड्राइवर खराब हो सकता है। तो इतनी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। दूसरी चीज़, यदि हम लाइन इन का यूज कर रहे हैं, देखिए तो अभी हम बता रहे थे आपको ऑक्स में, यहाँ पे यदि आप पेन लगाते हैं मिक्सर से, ऑक्स में देते हैं, मिक्सर का जो आउट निकलता है यहाँ देते हैं, तो आपको वो सेटिंग रखनी है। इसके बाद में यदि आप लाइन इन का यूज करते हैं, तो आप देख लीजिए दूसरी लाइन इन, तो लाइन इन का यूज मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि लाइन इन का यूज करें तो इसमें आपको हॉर्न की क्वालिटी ज़बरदस्त मिलेगी। आप हॉर्न की आवाज़, आपने सुना होगा कि हॉर्न की आवाज़ हमारी पास से एकदम से चिल्लाहट एकदम से तेज आती है, लेकिन दूर जाते हैं तो कुछ दूरी बाद यानी आधा किलोमीटर एक किलोमीटर के बाद हमको सुनाई नहीं देती है। तो समझ लीजिए कि यहाँ हम लाइन ए में यूज करेंगे तो आप हॉर्न की आवाज़ पास से भी सुनेंगे तब भी आपको वैसे ही मस्त लगेगी, और एक किलोमीटर दूर से भी सुनेंगे तब भी मस्त लगेगी, लंबी आवाज़ आएगी, बिल्कुल गोली की तरह आवाज़ जाएगी, यानी आवाज़ आपकी फिकेगी, सुकड़ेगी नहीं, आवाज़ आपकी लंबी जाएगी। तो ये आपको लाइन इन का यूज करना है। अब जब लाइन इन का यूज करेंगे तो आपको आगे से सेटिंग कैसी रखनी है मैं वो आपको बताता हूँ। जब लाइन इन का यूज करेंगे तब आपको ऑक्स से कोई मतलब ही नहीं है, ऑक्स अब यहाँ आपका काम नहीं करेगा। यहाँ आप मास्टर को आप बढ़ा सकते हैं एट तक, मास्टर को एट तक ले जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और यहाँ जो आपका बेस ट्रेबल है कैसा भी रहे उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे बेस ट्रेबल काम करना बंद कर देगा। जब लाइन इनका यूज कर रहे होते हैं बेस ट्रेबल कोई काम नहीं करता है। और जब हम इसको भाड़े किराए वगैरह पे किसी को देते हैं तो हम लाइन इन ही बताएं उनको, ताकि वो हमारे स्पीकर को जला ना पाएँ। यदि आप बॉक्स में दे देते हैं एकदम से खोल देते हैं, वो यहाँ से वो यहाँ से वो आपकी स्पीकर उड़ा देते हैं।
तो आपको लाइन में ही बताएं, ऑक्स ना बताएं, उनको लाइन में ही लगा के उनको दें कि लाइन में आपको चलाना है। तो ये चीज़ हो गई। इसके बाद में अब मैं आपको बताता हूँ इस पर कितने हॉर्न ड्राइवर चलेंगे, कितने इस पर आप स्पीकर चला सकते हैं। तो इस पर सही तरीके से यदि आप चलाएंगे, इसका कैलकुलेशन मैं आपको समझाऊं कि इस पे आपने लिखा होगा कि 250 वाट का एम्पलीफायर है हमारा और ये 300 वाट अधिकतम लोड ले जाता है, तो 300 वाट ही चलाएगा। लेकिन आपने ये कभी नहीं देखा कि 300 वाट चलाएगा तो ये डिस्टॉर्शन कितना करेगा। 300 वाट करेगा, 300 वाट इस पर लोड दे दोगे तो ये कम से कम 15% डिस्टॉर्शन आपके साउंड में ये चला देगा। तो जो साउंड क्लियरिटी है वो हमको उसमें से नहीं मिलेगी। तो आपको डिस्टॉर्टेड साउंड चाहिए तो 300 300 से ऊपर जा सकते हैं। अब लोड आपका एम्पलीफायर भी गर्म होगा, आपके स्पीकर भी ख़राब होंगे, आपका यूनिट ड्राइवर भी ख़राब होंगे। तो देखिए इसका जो सही चलाने का तरीका है वो 250 वाट यदि आप या पूरा टोटल 250 वाट आप इससे लेते हैं तब आपका 10% डिस्टॉर्शन साउंड में जाता है। और यदि आप इससे 220 वाट लेते हैं, 220 वाट का इस पर लोड डालते हैं, तब 5% डिस्टॉर्शन है जो वो हमारी आवाज़ में जाएगा। और यदि हम 200 वाट इससे केवल आउटपुट लेते हैं तो 2% डिस्टॉर्शन जाएगा। यानी बेस्ट कहाँ है? बेस्ट हमारा तो केवल हमको 200 वाट ही इस पर लोड देना चाहिए। यदि आपको आवाज़ की क्वालिटी चाहिए तो केवल 200 वाट लोड दें, 200 वाट से आगे इस पर लोड नहीं दें तो आपको क्वालिटी मिलेगी, अलग ही साउंड मिलेगा, आप करके देख लेना। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि हम इस पर केवल 200 वाट दें। एक चीज़ और समझ लीजिए, जब हम लंबे हॉर्न लगाते हैं, कहीं दूर पे हॉर्न लगाते हैं, तो आप देखिए केबल जो लगाते हैं तो उसमें हमें कॉपर का वायर यूज करना चाहिए। कॉपर का वायर यूज करेंगे तो आपको क्वालिटी कॉपर के वायर से अच्छी मिलेगी और जो हमारा जो पावर लॉस है वो भी हमारा कम होगा। और जैसे आप मान लीजिए आपने 100 मीटर तक हॉर्न लगा रखे हैं, यहाँ पे आपने 100 मीटर से जोड़ के और लाइन आगे दे दी, तो 100 मीटर तक के लिए आप ये मान के चलिए कि मैंने आपको बताया इस पर आप यानी चालीस चालीस वाट वाट वाली, यानी ये फोर्टी एक्स टी मान लो आप चला रहे हैं तो ये 40 वाली यूनिट आप 5 चला सकते हैं, तो ये 200 वाट हो गया। लेकिन 200 वाट के 200 वाट तो हो गया, लेकिन जो आपकी लाइन लगेगी, लाइन में भी तो कुछ लॉस होगा। तो यहाँ पे 5 यूनिट नहीं लगाना है, आपको 4 यूनिट लगाना है। यदि आप 100 मीटर तक लाइन डाल रहे हैं तो आप 4 यूनिट लगाइए, तो आपका पावर लॉस बचने के साथ साथ और ये जो आपको क्वालिटी है वो क्वालिटी मेंटेन रहेगी, वो आपका एम्पलीफायर वगैरह सब सेफ रहेगा और शानदार आपको आवाज़ भी मिलेगी। और यदि आप आधा किलोमीटर तक हॉर्न डाल रहे हैं और 200 वाट इससे 5 ही हॉर्न चला रहे हैं, इस पर 5 ही हॉर्न चला रहे हैं, तब भी आपका डिस्टॉर्शन हमारे साउंड पे जाएगा। तो इसलिए हमें वायर का भी साथ में ध्यान रखना है, कितना लंबा वायर लगा रहे हैं उस हिसाब से हम यूनिट को कम कर देंगे, कितना कम करते जाएंगे वो लंबी दूरी के हिसाब से कम करते जाएंगे, इतना लोड नहीं देंगे हम उस पर। तो ये चीज़ हमारी हो जाती है। तो इस चीज़ का कोई ध्यान नहीं रखता है कि हमारा डिस्टॉर्शन कितना जा रहा है, हमारा पावर लॉस कितना लगभग हो रहा है। तो मतलब एक मेजर कर सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमने 1 किलोमीटर लाइन डाल दी तो इसमें कितना पावर लॉस होगा हमारा। तो अंदाज़ ही लगा सकते हैं कि हमारा लगभग लगभग 40-50 वाट तो हमारा पावर लॉस होनी है, यानी एक यूनिट आपको करनी है कम।
और आप दो यूनिट भी कम कर देंगे अपनी दूरी के हिसाब से, जितना वायर डला है उस हिसाब से दो यूनिट कम कर देंगे तो आप समझेंगे उसकी क्वालिटी जो आपको है वो बेस्ट मिलेगी, शानदार आवाज़ आएगी, लंबी दूर जाएगी, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आएगी। तो जैसे भी आपने देखा कि कभी-कभी हम जब कहीं इंस्टॉल करते हैं, हॉर्न वगैरह लगाते हैं, तो क्या होता है कि आपने जैसे आप बाहर से आवाज़ सुनते हैं तो बहुत तेज़ आवाज़ लग रही होती है हमको हॉर्न के पास में कि बहुत तेज़ बोल रहा है, लेकिन जब आप बाहर जाके देखते हैं तो आपने देखा कि आधा किलोमीटर के बाद तो आवाज़ ही नहीं आ रही है। तो इसको आपको करना क्या है कि आप लाइन इन में यूज करेंगे, लाइन इन में यूज करेंगे तो यहाँ मास्टर आप सत्तर अस्सी परसेंट तक खोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक आप चलाएंगे तो कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। और जो आवाज़ आप यहाँ से सेट करेंगे तो आपकी लाइन इन में तो बहुत ही अच्छी आवाज़ आएगी, एक कान नहीं फाड़ेगी आवाज़, और ये आवाज़ आपको पास से लगेगा कि दूर नहीं जा रही होगी, बहुत ही कम आवाज़ लग रही है क्योंकि कान नहीं फाड़ रही है तो हमें लगता है कम आवाज़ आ रही है, लेकिन ऐसी आवाज़ है बहुत लंबी जाती है। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। और आप अच्छी मधुर आवाज़ सेट करके चलाएंगे तो आपकी ज़्यादा लंबी जाएगी, और एकदम से चिर्राहट फिर्राहट आप सेट करेंगे, एकदम से तीखी आवाज़ आ रही होगी, हॉर्न से एकदम से चर्राहट टाइप की एकदम से तेज़ आवाज़ निकल रही होगी, तो ये आवाज़ लंबी नहीं जाती है। लंबी आवाज़ वही जाती है जो स्वीट साउंड होता है, स्वीट साउंड होगा तो ये लंबा जाएगा। तो इस तरह से आप इसको सेटिंग करके चलाइए तो आपको बहुत ही बेस्ट चलेगा, कोई भी दिक्कत इसमें आपको कभी नहीं आएगी। और बहुत ही शानदार क्वालिटी के साथ जो आपके एम्पलीफायर है वो आपके ड्राइवर हैं वो भी चलेंगे, ना कभी इसमें जलने की कटने की कोई समस्या नहीं आएगी और किसी भी प्रकार से आपको भी कोई समस्या नहीं आएगी। दस पंद्रह साल तक आप इसको आसानी से एम्पलीफायर को चला पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप कुछ भाई इसमें कमेंट करेंगे कि मैं तो इस पर बीस हॉर्न चलाता हूँ, वो चला रहा हूँ कई साल से, तो वो चीज़ एक अलग है, वो चलाते रहें, लेकिन सही इसका जो तरीका है वो यही है और आप अपने हिसाब से समझ के इसको सेट करके चला सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय। जिन भाइयों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।